कि वेबसाइट में कुछ ऐसा दिख रहा है इसको, तो ये एक सिंथेटिक फैब्रिक है, तो ये कुछ ऐसा दिख रहा है, बहुत ही ब्यूटीफुल। तो ये है meesho से ऐसा। Welcome और welcome back to my channel. आज हम लोग करने वाले हैं अपना फेवरेट haul जो कि है meesho haul. इस बार होने वाला है BOTTOMS haul. मैं बहुत टाइम से meesho में देख रही थी कि इतने अच्छे अच्छे BOTTOMS मिल रहे हैं और बहुत ही अफोर्डेबल रेंज में, और सारे अफोर्डेबल है, लाइक सब कुछ 600 के नीचे ही है, एक भी ऐसा पैंट नहीं है जो 600 के ऊपर हो। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो स्टार्ट करते हैं ब्लू जीन्स से, जो नॉर्मली सबको चाहिए होता है। ब्लू जीन्स अच्छा मिले, अपने साइज का मिले, सब लोग चाहते हैं कि ब्लू जीन्स, क्योंकि इतना वर्सेटाइल है, कोई भी टॉप के साथ पेयरअप करो वो अच्छा ही दिखेगा। आप कहीं पे भी जाते वक्त ब्लू जीन्स पहन सकते हो, ये एक पेटेंट है। तो मैंने बाय किया है ब्लू कलर का जीन्स जो कि वेबसाइट में कुछ ऐसा दिख रहा है। इसका प्राइस था 519 रुपीज़ और मैंने साइज़ लिया है 28 साइज़। मुझे नॉर्मली 26 साइज़ फिट होता था, लेकिन अभी मुझे रियलाइज़ हुआ है कि जो भी meesho के पैंट्स होते हैं उसमें एक साइज़ ऊपर कर लो, क्योंकि वो बहुत ही टाइट निकलता है। मुझे 26 साइज़ नहीं होता है meesho का, तो मैं 28 साइज़ प्रीफर करती हूँ। तो इस बार सारे पैंट्स बिल्कुल अच्छे आए। मैंने पिछले बार जब मंगाया था तो 26 में मंगाया था और वो मुझे टाइट आया था। तो ये कुछ ऐसे दिखता है पैंट, बहुत ही ब्यूटीफुल कलर है। ये कलर बहुत सारे आउटफिट के साथ जाएगा। इसमें लाइटर कलर्स भी थे, 2-3 ऑप्शंस थे, आप वो भी परचेस कर सकते हो। बहुत ही ब्यूटीफुल, बहुत ही अच्छा फैब्रिक है, मतलब जो डेनिम वाला फैब्रिक होता है वही है, थोड़ा स्ट्रेचेबल भी है और काफ़ी हैवी है। लाइक जो डेनिम फैब्रिक्स होता है वैसा हैवी है, लाइक पतला नहीं है बिल्कुल भी। बहुत अच्छा फैब्रिक है और सबसे अच्छी बात इसकी फिटिंग बहुत अच्छी है। मुझे नॉर्मली कभी-कभी होता है कि फिटिंग अच्छी नहीं आती, जब भी अगर कमर पे टाइट आ रहा है तो नीचे लूज आता है, वैसा सब कुछ हो जाता है। तो इसमें ऐसा कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ये बहुत अच्छे से फिट कर रहा है मुझे। ये 28 साइज और हाइट में भी काफ़ी अच्छा है। ये वाइड लेग जीन्स है, लाइक ये मेरे एंकल लेंथ तक आता है, परफेक्टली फिट कर रहा है। मेरा हाइट है 5'3", अगर आप रेफर करना चाहते हो तो। इसमें आपको आगे से 2 पॉकेट्स मिल जाएंगे, पीछे के पॉकेट्स मिल जाएंगे। ये रियल पॉकेट्स है, फेक पॉकेट्स नहीं है। आपको बेल्ट लूप भी मिलेगा, तो आप बेल्ट डाल के भी पहन सकते हो। अगर आपको लूज हो रहा है, लाइक थोड़ा सा भी ऊपर नीचे हो रहा है, तो आप बेल्ट डाल सकते हो। तो मैंने 2 पैराशूट पैंट्स भी मंगाए थे meesho से, ये भी बहुत अच्छी क्वालिटी के आए हैं, मुझे बहुत अच्छा लगा। तो पहला जो है वो ब्लैक कलर में है। ब्लैक कलर तो लाइक होना ही चाहिए, तो ब्लैक कलर मैंने एक मंगा लिया और इसका प्राइस काफ़ी कम था, लाइक इसका प्राइस था 294 रुपीज़। तो ये कुछ ऐसा दिख रहा है, ऐसे वाले फैब्रिक में है, थोड़ा सिंथेटिक फैब्रिक है ये, अगर आपको दिखाई दे रहा हो तो ये एक सिंथेटिक फैब्रिक है। ऊपर से इलास्टिक दी हुई है, नीचे से आपको यहाँ पे पॉकेट्स वाला जो डिटेल होता है वो भी दिया हुआ है, कार्गो पैंट्स में जैसे होते हैं वैसा। नीचे से आपको ड्रॉ स्ट्रिंग दिया हुआ है, तो आप पुल करके इसको पैराशूट पैंट जैसा पहन सकते हो।
या फिर ऐसे वाइड लेग भी पहन सकते हो अगर आपको अच्छा लगता है तो। ये आप ट्रैक के लिए पहन सकते हो, ऑफिस वेयर के लिए पहन सकते हो। अगर आपको कंफर्टेबल कुछ चाहिए, लाइक अगर आपको जीन्स पहनना इतना अच्छा नहीं लगता तो ये आप कंसिडर कर सकते हो, बहुत अच्छा लगता है, बहुत सारे टॉप के साथ जा सकता है। फिलहाल तो मैंने सारे पैंट्स वाइट कलर के टी शर्ट के साथ ही पैरअप किए हैं। तो इसमें आपको रियल पॉकेट्स भी मिल जाएंगे, ऊपर से रियल पॉकेट्स हैं, नीचे भी रियल पॉकेट्स ही हैं। यहाँ पे भी आपको ड्रॉ स्ट्रिंग मिलेगा तो आप एडजस्ट कर सकते हो अगर आपको लूज हो रहा है तो। नेक्स्ट जो मैंने मंगाया है वो ग्रे कलर का है, वो ब्लैक था, ये ग्रे कलर में है। ये भी बहुत अच्छा फैब्रिक है, इसका फैब्रिक भी सिमिलर वाला फैब्रिक ही है। ऊपर से आपको इलास्टिक मिल जाएगा, ड्रॉ स्ट्रिंग मिल जाएगा, नीचे से भी आपको ड्रॉ स्ट्रिंग मिल जाएगा, तो आप उसको भी पुल करके पहन सकते हो। इसको भी आप बहुत सारे आउटफिट के साथ पैरअप कर सकते हो, बहुत अच्छा लगेगा। इसमें भी रियल पॉकेट्स है, ऊपर से भी और नीचे से भी रियल पॉकेट्स है। काफ़ी कंफर्टेबल है ये सारा और ये दोनों का प्राइस सेम है, लाइक 300 के अंदर आ जाते हैं ये दोनों भी। मैं साइज़ आपको स्क्रीन पे मेंशन कर दूँ। नेक्स्ट बात करते हैं इस haul का सबसे क्यूट सा पैंट। ये मुझे बहुत अच्छा लगा था, इसका जो प्रिंट है वो मुझे बहुत अच्छा लगा। ये वेबसाइट पे कुछ ऐसा दिख रहा है और इसको मैंने pintresty में भी बहुत सारी जगह देखा है। तो मैंने इसमें भी 28 साइज मंगाया था और ये था 690 रुपीज़। ये सबसे कॉस्टली पैंट था अगर आप देखने जाओ इस पूरे haul में, लाइक 690 रुपीज़ का, फिर भी काफ़ी कम है अगर आप URBANIC से लेते हो या फिर ऑफ ड्यूटी से लेते हो। ये पैंट्स आपको काफ़ी महंगे आ जाएंगे, लेकिन प्राइस के हिसाब से ये बहुत अच्छे आए हैं। तो ये कुछ ऐसा दिख रहा है, बहुत ही ब्यूटीफुल है, बहुत अच्छे हार्ट्स वगैरह बने हुए हैं इसमें, ये बहुत अच्छा लग रहा है। और वाइट टॉप के साथ तो बहुत ही क्यूट लग रहा है। आप बहुत सारे अलग-अलग टॉप्स के साथ पेयरअप कर सकते हो। अगर आप कॉलेज गोइंग हो तो आपके लिए तो ये बेस्ट है, क्योंकि बहुत अलग लगोगे, किसी के पास ऐसे पैंट्स होते नहीं हैं। प्रिंटेड पैंट्स बहुत ट्रेंड में है, तो आप ये परचेस कर सकते हो। इसका भी साइज काफ़ी अच्छे से फिट हो रहा है, मुझे बहुत अच्छे से वेस्ट में फिट हो रहा है। पीछे से आपको दो पॉकेट्स मिल जाएंगे, आगे से दो पॉकेट्स मिल जाएंगे, ऊपर से बेल्ट लूप भी मिल जाएगा। काफ़ी अच्छा है इसका फैब्रिक, जो डेनिम वाला फैब्रिक होता है, हैवी वाला फैब्रिक, वैसा वाला फैब्रिक है। मूविंग ऑन, नेक्स्ट जो मैंने पैंट मंगाया था ये एक ट्रैक पैंट है। ये कैजुअली आप घर पे भी पहन सकते हो, घर पे पहनने जैसा है। अगर आपको जिम वगैरह में पहनना है तो भी पहन सकते हो, ट्रैक में पहन सकते हो। ये कैजुअल वेयर है। मोस्टली आप बाहर जाओ तो पता नहीं, अगर आप स्टाइल कर पाओ तो आप पहन सकते हो, लेकिन ऑब्वियसली प्राइस के हिसाब से ये काफ़ी अच्छा है। लाइक प्राइस 300 रुपीज़ है, 300 रुपीज़ में आप क्या ही एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो वेबसाइट में कुछ ऐसा दिख रहा है। इसका प्राइस था 287 रुपीज़ और मैंने स्मॉल साइज़ मंगाया था। तो ये कुछ ऐसा दिखता है, इसमें ऊपर से इलास्टिक दी हुई है, नीचे से ये वाइड लेग ही है, लेकिन इसका फैब्रिक काफ़ी पतला है, ऐसा मोटा फैब्रिक नहीं है, ये पतला सा फैब्रिक है। ऊपर से आपको थ्रेड भी मिल जाता है, अगर आपको थोड़ा सा भी लूज हो रहा है तो आप इसको टाई अप कर सकते हो। मोस्टली मैं रेकमेंड करूंगी कि आप घर पे अगर कुछ वेयर करने के लिए मंगाना चाहते हो, लाइक जो बहुत ही फ्लोई हो या फिर कंफर्टेबल हो, तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। इसमें कलर्स भी थे, आप कलर्स में से भी मंगा सकते हो। मुझे ग्रे अच्छा लगा तो मैंने ग्रे मंगा लिया। बाकी इसमें बताने जैसा कुछ नहीं है। ऊपर से दो पॉकेट्स मिल जाएंगे आपको। मूविंग ऑन, नेक्स्ट जो पैंट है वो एक ब्राउन कलर का पैंट है। मेरे पास ब्राउन पैंट्स नहीं थे, मेरे पास एक पहले था URBANIC का, लेकिन उसका कलर पूरा फेड हो चुका है, तो मैंने सोचा कि और एक जीन्स मंगा के देख लूँ। तो ये है meesho से, ऐसा दिख रहा है वेबसाइट में। इसका प्राइस था 520 रुपीज़ और मैंने 28 साइज़ मंगाया है। तो ये है वो ब्राउन पैंट। इसका भी फैब्रिक सिमिलर है जैसे हम लोगों ने ब्लू कलर का देखा, जो भी दो ब्लू कलर के पैंट्स देखे हम लोगों ने, वैसा ही इसका फैब्रिक है, सेम फैब्रिक का है। हैवी है, ज़्यादा स्ट्रेचेबल वगैरह नहीं है, ये रियल डेनिम जैसा होता है, स्टिफ वैसा है ये। पर इसका कलर का मैं गारंटी नहीं दे सकती क्योंकि कलर शायद से फेड हो जाएगा, क्योंकि ये देखने में ही ऐसा लग रहा है कि इसका कलर फेड हो सकता है। जब ये आप वॉश करोगे तो इसका कलर निकलेगा, ऐसा मुझे लगता है। इसमें भी आपको बेल्ट लूप मिल जाएंगे, पीछे से दो पॉकेट्स मिल जाएंगे, आगे से दो पॉकेट्स मिल जाएंगे, नीचे से वाइड लेग जीन्स है। ये काफ़ी कंफर्टेबल है। अगर आपको बहुत सारे न्यू टॉप्स के साथ ट्राई करना है या फिर वाइट टॉप्स के साथ ट्राई करना है, ये बहुत अच्छा लगेगा। लाइक ब्राउन पैंट्स तो होना ही चाहिए, वैसा वाला पैंट है। आप ट्राई करके देख लीजिए, अगर आपको अच्छा लगता है तो आप परचेस कर सकते हैं। अगर आपको ये शूज़ अच्छे लग रहे हैं तो आप वो भी परचेस कर सकते हैं। मैं इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो मैंने कम्युनिटी पोस्ट डाला था कि आपको नेक्स्ट वीडियो क्या चाहिए। मोस्टली लोग कमेंट नहीं करते हैं उसमें, लेकिन एक सब्सक्राइबर ने कमेंट किया था जो कि है निकिता पुजारा। मैं यहाँ पे कमेंट डाल दूंगी, उनको शॉर्ट कुर्ती haul चाहिए। अगर आप सबको भी शॉर्ट कुर्ती haul चाहिए तो प्लीज़ कमेंट में हार्ट डाल दीजिए, तो मैं समझ जाऊंगी। तो इसी के साथ एंड करते हैं आज का वीडियो। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ करिए लाइक, शेयर, कमेंट और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Until then, see you next time, bye.